कश्मीर की हसीन वादियों में बनाया जा रहा है बिज्ञान का एक जूबाग दुनिया का हाइस्ट रेलवे ब्रिच दच्छनाब ब्रिच 1315 मीटर लंबा नदी के तल से 369 मीटर की उंचाई पर बना और 466 मीटर के आर्ट से सजा ये पुल आइफल टावर और स्टाची ओव यूनिटी जैसे इमारतों से भी उंचा है चनाब ब्रिच को उत्तर रेलवे और के आर सील के संब्रक्षन में शापुर्जी पालंजी ग्रूप की कंपनी आफकॉन्स बना रही है C See this project is a iconic bridge so one of the main challenges was access to the bridge location to transport equipment and construction materials the Seasymik activity which is of a very high nature in these areas was another challenge. In order to overcome this earthquake response was obtained from IIT Roorkee and incorporated into the design. हब सुनिए एक कमाल की बात. इसमें 25,000 तन मेटल इस्तेमाल किया जा रहा है. यानि आइफल टावर से तक्रीबं तीन गुना ज्यादा. पता है, जब चिनाब ब्रिच तयार होगा, तो इसका सबसे बड़ा आकर्शन क्या होगा? इसका आर्च. इसे एंजिनियर्स ने करीब धाई साल लगा कर केबल क्रेंज की मदद से तयार किया है. लेकिन इस पुल में सिर्फ खुबसूर्ती पर ही नहीं, बाकी तमाम पहलों पर भी ध्यान रखा गया है. ये माइनस 20 डिग्री सेल्सियस के तापमान को, और 260 किलोमीटर प्रती घंटे की रफ्तार से चलने वाली तूफानी हवाओं को आसानी से जहेल सकेगा. इसन्ट आर अमेजिंग? और तो और इसका स्ट्रॉक्चर इतना मजबूत है कि 2001 के गुजराथ भूकम जैसे हाई-मागनिटूट अर्थक्वेक्स का भी सामना कर लेगा. The beauty of this bridge is that even if one of the pillars is missed, you can still have the bridge intact. Major fabrication has been done at site as compared to what is normally done in the European countries. The quality that has been achieved has been appreciated by a lot of international experts who have come and visited this project site. Driyasi district में बन रहा ये पुल ना सर्फ कश्मीर के कौरी और बक्कल गाउं को जोडेगा, बलकी कश्मीर से कन्या कुमारी तक सीधी रेल सेवा शुरू करने में भी मददगार सावित होगा. चिनाब ब्रिज सिर्फ यातायात के बहतर रास्ते ही नहीं खोलेगा, बलकी सामाचिक और आर्थिक विकास में तेजी लाने का जरिया भी बनेगा. इसे देखकर हर भारतिये गर्व से कहेगा, It happens only in India.